Hi friends, welcome back to Fatafat English with Abhishek sir. दोस्तों, हमने अभी के बारे में बात करना तो सीख लिया है, इस एमआर का बहुत सारे वीडियोस देख लिया आपने और उसे बोलना सीख भी लिया। और यदि हाँ, आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं और आपने वो सब घर बैठे बैठे अंग्रेजी बोलना सीखे, वीडियो सीरीज के सारे लेसन्स नहीं देखे हैं, तो अभी एक नंबर से शुरू करिए और एक एक करके घर बैठे बैठे अंग्रेजी बोलना सीख लीजिए। इससे न केवल अंग्रेजी की समझ आपको आ जाएगी बोलने की, बल्कि लिखना, पढ़ना, सुनना, समझना विद English grammar आप सब में एक्सपर्ट हो जाएंगे। और मैं आपसे दावे के साथ कहता हूं, इस तरीके के वीडियोस पूरे यूट्यूब पर आपको कभी नहीं मिलेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हाँ, वीडियोस पुराने देखना नहीं भूलिएगा यदि आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो। दोस्तों, हमने बात कर ली है पिछले कुछ वीडियोस में बेसिक्स की। अब बेसिक्स में अगला लेसन जो है वो है काम खत्म करने के बारे में। मैंने आपको सिखाया था कि जब तक आप कोई काम कर रहे हैं तो आप is am are use करते हैं और साथ में एक्शन प्लस ING। लेकिन जो भी काम आप कर रहे हैं वो खत्म तो होगा, खत्म तो होगा। भाई आप अभी कुछ भी कर रहे हैं, जैसे अभी आप वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो खत्म हो जाएगी। आप खाना खा रहे हैं, खाना खाने का काम खत्म होगा कि नहीं? आप नहा रहे हैं, बाथरूम में घुस के नहाते ही रहेंगे, खत्म तो होगा। आप किसी से बात कर रहे हैं तो आपने क्या वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना है? अरे बात कितनी भी लंबी करोगे खत्म तो होगी, राइट। दोस्तों, जब कभी भी हम काम को खत्म करने की बात करेंगे तो दो वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे, हैज और have. Has और हैव, बस दो ही वर्ड। जैसे अभी काम के बारे में बात कर रहे हैं कि अभी हो रहा है तो is am are, और काम खत्म हो गया तो हैज और हैव. लेकिन ध्यान रखना है कि जब हैज और हैव आता है तो हमें एक्शन का थर्ड फॉर्म यूज करना होगा। जैसे is am are के बाद हमने एक्शन में ING use किया था, ऐसे ही हैज और हैव के साथ में हमें एक्शन का थर्ड फॉर्म यूज करना होगा। अब आप सोच रहे होंगे सर थर्ड फॉर्म्स तो मुझे आती नहीं, तो दोस्तों थर्ड फॉर्म्स तो आपको सीखनी ही पड़ेंगी, सीखनी ही पड़ेंगी। हाँ, ज्यादातर जो आप English बोलेंगे उसमें जो थर्ड फॉर्म्स हैं, जो सेकेंड फॉर्म्स हैं, उनमें ईडी लगा होता है, लेकिन कुछ चेंज हो जाती हैं, कुछ चेंज हो जाती हैं, जैसे do, did, done, go, went, gone. लेकिन यदि प्ले की बात करें तो play, played, played, wash, washed, washed. मुझे उम्मीद है आप ये थोड़ा बहुत पहले से समझते हैं। और हां, यदि आपने इन एक्शन फॉर्म्स को नहीं सीखा या आपको नहीं आती पहले से, तो फिर English में प्रॉब्लम होने वाली है। दोस्तों ये सेकेंड फॉर्म्स और थर्ड फॉर्म्स कुछ तो मैं सिखा दूंगा, कुछ आपको पहले से आती हैं, लेकिन कुछ आप सीख लीजिए। यदि आप सीख लेंगे तो आगे का सफर मजेदार हो जाएगा। <clears throat> लेकिन यदि आपने नहीं सीखा तो ये थोड़ा संघर्ष भरा रहेगा, आप सेंटेंसेस आसानी से नहीं बोल पाएंगे, आपको प्रॉब्लम होगी। आप पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड मत हो जाइए कि मैं ही आपको एक एक सेंटेंस मुंह में डालूंगा, आपको खुद से भी ट्राई करना पड़ेगा, राइट। दोस्तों अब जैसे ही कोई भी काम आप कर रहे हैं तो आप कहेंगे I am, और जब खत्म किया तो आप कहेंगे I have. जैसे आप डिनर कर रहे हैं तो आप कहेंगे I am eating dinner, लेकिन जैसे ही आपने डिनर खत्म किया तो आप कहेंगे I have eaten dinner. आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो आप कहेंगे I am watching video, लेकिन जैसे ही आपने खत्म किया आप कहेंगे I have watched video. सोचिए आप लिख रहे हैं तो आप कहेंगे I am writing, लेकिन जैसे ही खत्म किया I have written. मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, I am shooting a video, लेकिन जैसे ही मैंने खत्म किया I have shot the video. अब ध्यान रखना है, जैसे ही काम खत्म हुआ, अभी इस वीडियो लेक्चर में आप इतना ही सीखिए कि जैसे ही काम खत्म हुआ तो हैज और हैव आ जाएंगे। अब आप ये बात पहले से जानते हैं कि आई के साथ में हैव आता है, यू के साथ में हैव आता है, और ही और she इन दोनों के साथ में हैज आता है, लेकिन आगे एक्शन का थर्ड फॉर्म। अब आज पूरे दिन भर में आप जो कुछ भी करें, मान लिया आपने दरवाजा बंद कर दिया तो मन ही मन बोल लें I have closed the door. ध्यान रखिएगा, थर्ड फॉर्म जब भी बोलें तो हल्का सा रुकें, पक्का करें कि थर्ड फॉर्म आपके मुंह से निकली या नहीं निकली। I have done my homework, I have washed my hands, I have worshipped. जब आपने अपना क्या किया, आपने डिनर कर लिया, I have eaten dinner. कोई बुक आपने पढ़ के खत्म कर दी, I have read the book. आपने टीवी बंद कर दिया, I have turned off, I have turned off the TV. अब सोचिए, मान लिया आपने फ्रिज में आम रख दिए, तो कोई पूछ रहा है हाँ भाई रख दिए क्या, तो आप अपना सेंटेंस English में बोलेंगे I have put the mangoes into the fridge, I have put the mangoes into the fridge, I have put the water bottle into the fridge, right. कोई भी काम जब आपने खत्म कर लिया तो I have. अब आप मेरे बारे में बात करना चाहते हैं तो आप कहेंगे you have और साथ में एक्शन का थर्ड फॉर्म। और किसी और को बताएं तो आप यूज करेंगे he has action third form. I hope it is clear. तो अब सबसे पहला बेसिक है कि जब आज आप पूरे दिन में कुछ भी करें तो अपने बारे में जरूर बोलें। जैसे आपने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया, I have completed the homework. यदि आपने वीडियो देख लिया, I have seen the video. आपने practice कर लिया, I have practised. आपने नोटिफिकेशंस व्हाट्सएप के चेक कर लिए तो आप कहेंगे I have checked the notifications. तो ध्यान रखिएगा, जब भी आप कोई काम खत्म करेंगे आज पूरे दिन में अपने बारे में सोचेंगे I have और साथ में एक्शन थर्ड फॉर्म। हाँ, किसी और से कहना ओ you have और साथ में एक्शन थर्ड फॉर्म। किसी और को बताए तो he has action third form. अब इसे practice कैसे करेंगे? Practice दो तरीके से करेंगे। पहला, अभी आप इतना कीजिए, I am watching TV, I have watched TV. एक बार थर्ड फॉर्म आपके मुंह से निकलने लग जाए तो फिर आगे का रास्ता आसान हो जाएगा। I am closing the door, I have closed the door. I am changing my dress, I have changed my dress. I am turning up the volume, I have turned up the volume. I am finishing my work, I have finished my work. I am watching a video, I have watched the video. I am dancing, I have danced. ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स बना दीजिए, लगभग 10, और मुझे कमेंट्स में लिखकर दिखा दीजिए ताकि मुझे पता चल जाए कि आपने यहां तक की वीडियो देख ली है और आप इतना सीख चुके हैं। तो यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे अभी लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर, फेसबुक पर लगा दीजिए ताकि जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे चैनल के साथ जुड़ सकें और वो भी घर बैठे बैठे अंग्रेजी बोलना सीख सकें। मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। Thank you.